नूरे मिदत की जज्मन की तरफ हमने आना है फाइनल डिसिजन की तरफ इलिमिनेशन की तरफ लेकिन उससे पहले जैसे के आप जानते हैं ब्रेक से पहले मैंने आपसे वादा किया था कि रॉयल फैन साथ जिंदगी भर का आज हम आपको गिफ्ट करेंगे अपने किसी एक विनर को ब्रैकिट फैन उसके लिए आपने सिंपल से हमारे सवाल का जवाब देना है और जो भी मैं नंबर रिपीट करने जारी हूं नंबर अपने पास सेव कर लें डेली हम ये एक्टिविटी करेंगे 0333-472-1524 पे कॉल करें और डेली किसी एक आसान सवाल का जवाब द चुछायत कर रहे थे कि हमें भी कुछ ना कुछ मिलना चाहिए हमारे साथ कॉलर है और फर्स्ट कॉलर है लो असलामुलेकूम ऊलेकूम अलेकूम अलेकूम क्यसी एं मैं बिलकुल ठीक हूं मिसिस अमजट आप लगूर में होती है दिमेल आप मैं अटार मिसम्जद कैसा पर प्रोग्राम नूर रमजान बहुत मज़ा आथा है, बहुत रूट संदोज होते हैं, रोजा रखके यहां पर जो पहला सवाल पूछने जा रहे हैं, अगर आपने गलत जवाब दे दिया तो फिर आपको नहीं मिलेगा प्राइज, तो सोचके जवाब दीजिएगा, लेकि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, आज पंदरा रमजान बुबारिक है, आज के दिन की क्या खास बात है, विलादत है हमारे किसी परगंबर की साज, जरा सोचे, आज यौम विलादत है, किसकी यौम विलादत है, हमारे परगंबर, रसुले पाक की, नहीं, थैंक्यू सो मच पर कॉलिंग, मिस्समजद, थैंक्यू सो मच छी, हम नेक्स्ट कॉलर की तरफ जाएंगे, थोडी देर के बाद, सवाल तो अब आप लोगों ने सुन ही लाए है, इतना आसान सवाल है, और यह पूछना कि यह प्रोग्राम देखती हैं, अगर यह ग करते हैं, ताकि आप इसको सुने भी, हम भी सीखें और आप भी हमारे साथ-साथ सीखें, तो थोडी देर बाद हम फिर से कॉल की तरफ जाएंगे, अब आ जाते हैं, इलिमिनेशन की तरफ, अच्छा मुझे अभी जो कार्ट दिया गया है, उसके उपर कुछ मैं आप लोगों के साथ खुश नहीं हूँ, लेकिन ठीक है, मैं पहले फॉर्थ और थर्ड कंटेस्टेंट जो हैं, जो नमबर फॉर्ड पे और नमबर थर्ड पे आएंगे उनके से वारे में बताती हूं, फॉर्ठ पॉजिशन हासिल की है, उस्मान चिष्टी ने, एक कदम आगे ले लो बेटा, उस्मान चिष्टी ने फॉर्थ पॉजिशळ हासिल की है, बेटा, अभी कुछ महनत की जूरूरत है, लेकिन आप इस स्टेज पे भी पहुंच पहे हो, बह थार्ड पॉजिशन थार्ड पॉजिशन मुहम्मद अली खालिद एक कदम आगे मुहम्मद अली खालिद अल्ला ताल आपको काम्याबी दे जो फीट बैक आप में लिए कोशिश कीजेगा किसको फॉलो जरूर करें थार्ट अब जो बागी के दो कंटेस्टेंस है प्लीज जरा आगे स्टेप फॉवर्ड प्लीज बिलाल मुक्तार एन सेदा मर्यम ताहिर बिलाल मुक्तार के 68 पॉइंट्स है और सेदा मर्यम ताहिर के भी 68 पॉइंट्स है ये टेकनिकली बात गलत है मंदी भाई ये क्या आपसे मेरी बड़ी क्लियरली बड़ी दफा बात हुई है मैं इस पर बात करना चाहरा हूँ वो ये है कि क्योंकि हम अपने अपने बोत पर कॉमेंट्स और नंबर्स देते हैं तो ये पर ये शबास भाई ने अपने सेट पर नंबर दी है मैंने अपने सेट पर नंबर दी है अब कंपाइल करने के बाद अगर वो नंबर बराबर हुए है या सेम हो गए है तो इसमे मतलब आप देखे नह कहमे तो अंदाज़ा नहीं था कासिम भाई देखें बात ये कि ठीक है कि दो कंटेस्टेंट्स के इक्वल मार्क्स आये लेकिन कहीं पे तो फिर आप लोगों को बीच में मुशामरत करके भी तो डिसिजन लेनी हैं पॉइंट्स ठीक है दोनों के एकवल है बट इस तरह से तो नहीं कासिम भी देखें देखें देर हैस तो बी नंबर वन यह थीक है यह तो एक जान निखाल निखाल निया अबर आगर अगर आज वो पॉचेंगे नुमर नुपार आप ड़र आप मेरी सपोर्ट के बजाये आप उस साइट पर जाते हैं आप आप यह पेरें नहीं नहीं प्राइं सॉरी बट देर हैस तो बट इस तो बी नंबर त with all due respect and love आप फिर सुन लें बच्चों से और आप कुदी रिक्वेस्ट करें कि अपनी मर्दी से कुछ भी सुना दें जो दिल चाहे आप लेकिन नातिया मजमून हो अचा बिलाल बिटा आप एक स्टेप पीछे ले ले लें आप बढ़ेंगी और उसके बाद फिर लाल बढ़ेंगी हुश्बू है दो आलम में तेरी है गुले चीला किसमू से बाया हुश्बू किसमू से बाया हुश्बू तेरे ओसा फे हमीदा तुझे सा कोई आया है ना आये गजहां में देता जजाकाला जी इनके एकतवा ये पढ़ लेंगे दोनों बच्चे तो मैं आपको जो मिनट दोंगी मैं कॉलर ले लोंगी रोयल फैन का उसके बाद फिर आप डिसिजन बेशा का नाउंस कर दीजेगा जी बेटे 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 लंबा नहीं पड़ना बस इतना ताके वो डिसाइड कर सके बने है दोन जहां शागे दोसरा के लिए सजीग में फिले कोने मुस्तफा के लिए सजीग में फिले मेरे करीम मेरे चार साज बेट नवा आप अपस में मशवरा कर लें तब तक मैं कॉल ले लेती हूं रॉयल फैंस साथ जिंदगी भर का सवाल पूछा के आज 15 रमजान मुबारिक है आज के दिन की क्या खास बात है वैसे तो रमजान का हर दिन जो है वो खास ही होता है लेकिन आज specifically हम किस दिन को celebrate कर रहे हैं 0-333-472-1524 पे आप कॉल कर सकते हैं और डेली हमारा ये segment होगा अजी असलाम अलेकूम अलो कॉल ड्रॉप हो गया आप लोगोंने डिसिजिएन ले लिया है जी बिल्कुल और बड़ा वाजिप मतलब I am very very sorry के मैंने आप लोगों पेतना प्रेशर डाला मुझे बुरा भी मैसूस हो रहा है के तोनों बच्चों के ओपर भी हम इता प्रेशर डाल रहे हैं बट देखें असल में हम जिस मनसर पे बैठे हैं ना वहाँ अला रसूल को जान देनी हमने अपनी इमानदारी से यह नहीं कोई किसी को जादा फेवर देने की कोशिक नथी जिस इसने इतना पड़ा है उसके मुताबक हमने डिसिजन यह कुछ पहले दिन बहुत अच्छा पड़गे कुछ दूसरे दिन बहुत अच्छा पड़गे अब कुछ लोगोंने कंसिस्टेंटली भी अच्छा ही पड़ा जी ऐसी है ओके यू नीड़ टेक अडिसिजन नाओ मेरी तरफ से सेयदा साब जो है इन्होंने बहुत अच्छा पड़ा है और भाई अंतरे पे जाते हुए थोड़ा सा मिस कर गए है मेरी तरफ से सेयदा साब जी मैं भी इसी बात प्योजे सेयदा की तो आप दोनों की कंबाइंड डिसिजन ये है कि सेयदा की वेल्कम बाक वेल्क वेल्ट व्यूवर्स रोयल फैन साथ सिंदगी भरका अब मैं फाइनल एक कॉल ले रही हूँ अगर जवाब ठीक दे दिया तो ओके अदरवाइस जैसे के कासिम भाई ने कहा है वो जो ब्रैकेट फैन है उसको घर लेके जा रहे है मुजाग कर रही हूँ आज का तो बहुत ही आसान सवाल था कासिम भाई अमने सिंसिब्ली यह पूचा के आज 15 नम्जानल मुबारेक है आज हम शेशन बना रहे है जवाब ना देने की हैरत कोई नहीं होती लेकिन जो जवाब दे उस वे तो बहुत ही है हाँ कभी-कभी घलत जवाब ऐसा आजाता है तो हूपफुली अब हमें सही जवाब मिलेगा जी हमारे साथ कॉलर है अससलाम अलेकूm वालेकूं सांग कुन बोल रहा है शवाब नादिया का हाल है क्या हुआ अपकी बिटा मैं बिल्कुल ठी हूँ आप बहुत ही जवर्दस शो कर रहे हैं फैंक यू सो माच मेरा बच्चा अला आपको कुछ रखे हैं इतनी सी करूं बहुत काम मैं अच्छा अब ये बताए वजदारीव करने से फैन नी मिलना फैन मिलना है अगर सही जवाब देंगे तो रॉयल फैन का आज पंद्रा रमजान ओन मुबारिक है आज के दिन की खास बात है अज हम फैन फिर से सोच के बताया है विलादत का दिन है मैं कही हूँ हजरत अमाम हुसेंद रजियललानों की वलादत। वो पाइब है किछन में जी, Chef Anam, क्या सिच्वेशन है आपके टिचन में? पीएंगे भी उसके बाद जो फूट सालेड था जामेशिरी वो भी रेटी हो गया बहुत ही लजीज वीवर्स हम जो इंग्रीडियंट्स करते हैं कोशिश करते हैं कि वो बेस्ट इंग्रीडियंट्स हो और हम आपको बताते भी है उनके बारे में जिस तरह डालडा कलॉंजी था जाएं प्रेटी कनोला है उसके अंदर हमने फ्राई किया अपने रोस्ट को उसके इलावा हम अपने रोस्ट को भी इंजो इजो इजो विद नौर का चिली गालिक सॉस और जब यह रोस्ट खा लेंगे और अगर गलती से कुछ बच गया तो उसके जब हम सैंविच बना करें उसमें जामे शीरी भी डाला गया है इन दे इन सालेड देन जब हमने अपनी चिकन को फ्राई किया और उसको डिश आउट किया तो हमने यूस किया था रोस पैटल का जूप जो बहतरीन किचिन टावल है और यहा इंग यहा इंक्ट एट सबाट एट तो थैंक्यू सो म बाजी क्या है बिल्कुल ठीक टावर भाई वक्त कब मकाबला सक्त जल्दी से बताए रॉयल फैन साथ जिंदगी भर का हमारा आज का सवाल आप से यह है जिसका आप सही जवाब देंगे तो यह ब्रैकेट फैन आपके घर तक आपको पहुँचा दिया जाएगा आप इसको लेनाद हदरत महम्मद मुस्तिफा सुल्दा लॉयल वाले वाले वस्लम के नवासे हैं फास्यदा विदी फात्मा तो जहरा के बेते हैं और यह गाहल सैं मेरी तरफ से आपकिसी मस्जद में लगवा दें मैं खोश हूँँगा बाजी प्लीज जो लोग इस दुनिया में बह में जाहिए। अब आप कुछ words and wisdom share करें. तो महबत एक ऐसी दवा है, एक ऐसी मेडिसन है, एक एक ऐसी मेडिसन है, एक एसास एक ऐसी मेडिसन है, जो किसी फार्मा से नहीं मिलती है. आपके अपने रिष्टे उनसे ज़्यदा निंग आपको कहीं से नहीं मिल सकती है. उनसे ज़्यदा सकून आपको कहीं से नहीं मिल सक तो खुदारा अल्ला ने आपको अगर ये उलाद दी है मासूम, बच्चे, घर में जाएं फ्रेश कर देते हैं आपको देखके आप उनकी स्माइल से फ्रेश हो जाते हैं और अल्ला ने अगर बज़र्ग दी है तो खुदारा ये जो एक अल्ला की निमत है बज़र्गों की शकल में उनकी कंपनी जरूर एंजॉय कीजिए फ्रोड़ा सा वक्त उनको दीजिए क्योंकि ये मेडिसन्स आपको किसी फार्मा से नहीं मिल सकते क्या प्यारी बात वैसे पाजिब भाई, नो डाउट इस वाई सोशल मीडिया के हर प्लाटफॉर्म पे आपको लोग क्रेजी अंदाज में फालो करते हैं मुक्तसर बात में इतनी बड़ी बड़ी बाते हमारे साथ शेयर कर जाते हैं आप और इसी बात पे इतनी खुबसूरत बात पे कलाम की तरफ चलते हैं मतनी भाई कुछ पेश करें आज के जशन के मताबर इमाम आली मुकाम लिएसलाम के बड़े भाई इमाम हसन लिएसलाम की बारगाव में आजलब पर है नामे इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन आजलब पर है नामे इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन मुस्तफा ने जिसे इबनी हादा कहा मुस्तफा ने जिसे इबनी हादा कहा अल्ला मकाम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन आजलब पर सलाम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन राकी बेदोश सुल्तान कौनो मका राकी बेदोश सुल्तान कौनो मका देखिये इखतशाम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन पेशवाए इमाम हसन आप है पेशवाए इमाम हसन आप है कीजिए एहतराम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन आज लब पर है नाम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन हर सवाली कुदामर से बर कर दिया हर सवाली कुदामर से बर कर दिया देखिए फैद आम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन लिख रहा हूं सलाम इमाम हसन लिख रहा हूं वेल्कम बख्राइब देख रहे हैं, अलूर उचर प्रेसेंट नूर रमजान, मेरे साथ मेरे बहुत ही प्यारे चोटे भाई शेरी खान है, वेल्कम आप इन्हें जानते हैं इस रहे हैं, और भुबसूरत मुजिक डिरेक्शन भी करते हैं, बोज भी अच्छा करते हैं, तो म नाते रसूल मकूल पेश करें, थैंक यू सो मच शेरी हसन को बादिशा है, खासों आम कहते हैं, अली का नाई बेकाइम मुकाम कहते हैं, दलील एक ही काफी हैं की अजमत में, हुसैन भी इनको अपना इमाम कहते हैं, कोई नभी नहीं है, कोई नभी नहीं है, मेरे मुस्तफा के बाद, कोई नभी नहीं है, मेरे मुस्तफा के बाद, शेरे खुदा नहीं कोई, शेरे खुदा नहीं कोई, अली मुर्तजा के बाद, कोई नभी नहीं है, ना है किसी के बेटे, हुसेन और हसन से योर, ना है किसी के बेटे, हुसेन और हसन से योर, ना फात्मा सीमा है, कोई फात्मा के बाद, कोई नभी नहीं है, मेरे मुस्तफा के बाद, शेर खुदा नहीं कोई, अली मुर्तजा के बाद, जैसे पड़ी हुसेन ने, तीरों की छाओं में, जैसे पड़ी हुसेन ने, तीरों की छाओं में, ऐसी नमाज फिरना, हुई करबला के बाद, ऐसी नमाज फिरना, हुई करबला के बाद, कोई नभी नहीं है, मेरे मुस्तफा के बाद, शेरिखुदां, नहीं कोई, अले मुर्तजा के बाद, कोई नभी नहीं है, कोई नभी नहीं है, माशाला, माशाला, बहुत ही खुबसूरत आपने पेश की, क्योंकि आप हमारे साथ हो and you are our celebrity guest today, तो मैं चाहूँगी के आप ही हमारे बाइक के विनर का नाम निकाले and then Kaasim भाई अनाउंस करेंगे who the winner is, जरा एक तफा अच्छी तरह गुमादो अल्नूर ओचर्ड हाउसिंग scheme का यह हमारा ballot box और फिर अपने ही हाथों से अंदर से कहीं से नाम निकालो, बाइक के विनर का जरी मतलब किसी का सांस ही रुक जाए इंतजार करते करते कासिम भाई को अब आप दे दीजिए और Kaasim भाई अनाउंस करेंगे the winner of the name of the bike winner है Amin Tahir, इनका तालुक मीरपूर से है और station number 7586659, बहुत-बहुत मुबारिक हो इनका ताहर Amin आपको बहुत-बहुत मुबारिक हो, शरी बहुत-बहुत शुक्रिया, God bless you बल्के मेरे ख्याल से हमें ब्रेक की तरफ जाना है, तो ब्रेक में जाने से पहले कोई मेसेज अपने फैंस को या यूथ को देना चाहोगे, तेखो आप यूथ आइकॉन भी हो, बहुत से लोग आपको देखते हैं, do you want to say something to your fans? मैं बस यही कहना चाहूँगा के रोजे रखे, रमजान का मीना जितना हो सके, अबादात करें और जितना हो सके, stay safe, stay healthy Thank you so much, what a lovely message, और viewers, याद रखेगा, आप भी हमारी अलनूर ओचट हाउसिंग स्कीम की कुरांदाजी का हिस्सा बन सकते हैं, पांच मरले का प्लॉट चीच सकते हैं, हमारे सारे देखने वाले, simple सा तरीका है, अल जलील, डेवलपर्स के, आप सोशल मीडिया पेज़ पेज़ करें, और आप भी कुरांदाजी का हिस्सा बन सकते हैं, 27 रमजानल मुबारिक को अनाउंस किया जाएगा, लगी विनर का नाम, थू कुरांदाजी एस वेल, और भी थोड़ी देर बाद, उम्रे के टिकेट की भी हम कुरांदाजी करेंगे, सो आप प्रोग्राम देखते रह तो नोलेермम जात, लोले पताजागी एस वेल, और आप भी को आप आपिए।